जून 1994 की चौछी जारी है मैं जो गताद आप जी खिद्मत में देशा रहा हूँ ये 1946 सदेकर 1958 तक है मेरे अंदर तो इस पगर ल्याकत दूरूब्ली नहीं की कि मैं इनकाद को जो जन्ग मेने जब से सेंसर की विए ना पर जमा रखता लेकिन इत्फाक से मेरे दो अहबाब मेरे दो बुझर्ग से बशीर खादरानी महूम जो खुद बहुत अच्छाइर है शाख अच्छु खाजरी महूम है कि ये खुद बहुत अच्छे साहिए कि मेरे जितने गदाद गादर इसाथ करार पाते हैं उनको वो जमा कर लिया रखते हैं ये जखीरा इतवाद से कही बेरे काख़ाद में दब गया था लेकि मेरे जहन में हमेशा ये था कि उसको ढूंडा जाए बहुत से गदाद मुझे मिल गए बहुत चलाशानी ज़ाद है और बहुत से ऐसे गाइब होगे तो मैं इन गदाद को महफूस कर देना चाहता हूँ जब तुद्धा इन गदाद की होती है महासमा गांडी के पत्व और कुछ गदाद की नकादिरे इसाथ खरार काईगे आह गांडी की सहादत आह गांडी की सहादत वो भी एक हिंडू के हाथ मौत इसे कहते हैं इसका नाम है शाने हयाथ मौजज़ा एक पस्तकद इंसां का भारत की नजाद गोतमो गीता का एक आवतार सी गांडी की जाद आह गांडी की सहादत वो भी एक हिंडू के हाथ मौत इसे कहते हैं इसका नाम है शाने हयाथ मौज़ा एक पस्तकद इंसां का भारत की नजाद गोतमो गीता का एक आवतार सी गांडी की जाद जंग से अंग्रेज गांडी जी के हर एलान से लास बिस्मन से मगर भागा नवो मैदान से है फकत जिसकी तबको चाहिजे इमान से है फकत जिसकी तबको चाहिजे इमान से मौत को खुशाम दीजे उसने तहा इस्तान से फकत हिंदोस नचा एसिया को नाज उस पर था लंगोटी बंद लेकिन वक्त के शाहों से वस्तर था वफा का अजम का इसार का जुरत का पैकर था वो हिंदो था मगर लाखों मुसल्मानों से बेस्तर था ब्लाक गांधी जी जमाने से उठे याद उनकी राह भी रहबर भी है हिंद वाले कुछ सही जामन नहीं हिंद वाले कुछ सही जामन नहीं इन लेडर शिड भी है लेडर भी है इन तमाम ख़़ाद को नकादिले इसार करा देज़ जाए था अबत्का गांधी पे वो आम ख़़ाद दिसे जन्हें तो अभी वजूद में आया है अपना पाकिस्तान अभी वजूद में आया है अपना पाकिस्तान नजाने कौन सा दर्पेश मरहला होगा नजाने कौन सा दर्पेश मरहला होगा ये सोच चाहूं कि मिल्लत है कमसौर अभी रईस आइज आजम के बात क्या होगा लाँ दीजी कि इस आज़त के बात खुजरतर ने समाल पर रहोता है ये काई जाजम के बात्चा होगा कौन कहता है नहीं है कौम मिल्लत का वजूद कौन कहता है नहीं है कौम मिल्लत का वजूद कौम मिल्लत में वजूद अल्मुक्तसर खाइच का है कौम मिल्लत में वजूद अल्मुक्तसर खाइच का है कांग रिस्ता है, एक जमाद, मुल्क शाजो, मुल्क जूए, और मुस्लिम भी टाइप राइटर, खाइट खाइट, कि यह अखवार नबी सिने स्वाल किया रहा, तहरी के पाकिसान के से चले में, जो खाइटा कि महुंग ने फरमाया थी, वह मुस्लिम भी और क्या थी, एक ताइप राइटर साथ, यह उन्होंने मुस्यमिक की पुगा को बैंक कैसा है कि बेसर रुसामानी के आलम में, पाकिस्तान की कही चिरू ही थी, और सिर्फ ताइप राइटर से, दस्तरो मुसलमाना ने हिंग थी, इस नहीं बड़ी कही क्याएगा दी, तो चलाया गया, गाल अन्हाने साइट, सर उसका चू रहा था आस्मा को, सर उसका चू रहा था आस्मा को, अदम उसका जमीनों पर घवा था, फिकारत से नगांधी जी को देखो, यह पस्ताकद हमाला से बड़ा था, मैं जाती तो पर उनके वाके का दूसे बहुत ज़्यादा मुतासर था, इसलिए कि उनको नासर राम गर्सनी इस जर्म में खस्र किया था, तो वो मुस्मिन मकालियत को बचाने की कुश्च कर रहे था, क्योंकि मैं खस्लियान के नौकर पर देहरी में मौजूद था, और उस ये दौाएं मांग रहे थे कि सुदा करे, घान्दी जी करकटे से ले लिया जाएं, बाक अपने आम था देहरी में, वो छड़ी ये 17 सितंबर को जब आए, करकटे से देहरी, तो कम से कम बहांके जो मुस्मान अपने घरों में छुबह बेट, उन्होंने एक बड़े कुवत तो ये चंद हब से पहले की बात थी, उसके बात गान्दी जी कि महीं आ गया करकी, लेकिन वो अशड़ा थे मेरे जहन पर थी, कि मुस्मान उनके आने से, जहली आने से मुस्लमान आने जहली, किस पदर मुच्छे इन है, खौफ ये है, कि अफरा तफरी में, खौफ ये है, कि अफरा तफरी में, अपने मरकस से हम न हट जाएं, अपने मरकस से हम न हट जाएं, मुल्क अगर बढ़ गया तो बढ़ने दो, मुल्क अगर बढ़ गया तो बढ़ने दो, ये दौा कर कि दिल न बढ़ जाएं, और सोचा भी ही जैसा कि तक्षीम हिंसा अन्पिजा यह होगा कि दोनों कोमों के अंदर इंसानियत चा जज़बा पैदा हो जाएगा और पुरम हमसाहे के तोर पर जोनों कोमों रहें हैं जो गान्धी की तज़्वीज और तद्वीर थी जो गान्धी की तज़्वीज और तद्वीर थी वो भारत की तखबीर बन जाएगी वजूद उसका है आज एक मुश्चिखात यही खाक इसीर बन जाएगी यही खाक इसीर बन जाएगी नदेखो कि आखिर जिया किस तरहां यह देखो कि मरकर वो क्या बन गया जिखो कि मरकर वो क्या बन गया गरच यह कि जल बुचके गांधी का जिसुम अजब नुस्ख़ ए क्रिमया बन गया अजब नुस्ख़ ए क्रिमया बन गया जोसो बरस की खुदानी की बात एक आजाजाद ममलिकत बर्र कोचक में पाकिस्तान के नाम से वुजूद में आई थी लेकिन इसके लिए हिंडुस्तानी मुसल्मानों ने जो पुर्बानिया दीन थी उसकी दी मिशाल नहीं उदे रहे हैं वाकिज उसकी कोई मिशाल नहीं कहा जाता है कि पाकिस्तान को इस्राम के नाम पर हासिद किया गया था जिन इसके और बहुत से वदूत कि बाराल मुझे वसक्त बें अंदेशा आगी था कि जमीन तो तक्सिम हो गई और अब भडेशी इस्राम के का होता है जो राण रहे जो जहां थे अब तक जो राँ जए जो जहां थे अब तर्ट राष आए उन्हें जहां पना ही राष आए उन्हें जहां पना ही मुस्लिम है जमीन हिंद पर ठंग मुस्लिम है जमीन हिंद पर ठंग इसलाम की जड़ी खेर हो इलाशी शिखो लिए उस जमाने में जो हंगामे घर्म का रखे दिश अब तारीख का हिस्टा बन चुके हैं और आज जो कुछ पंजाब में हो रहा है, वो कानूने मकाफार्य हमाल है, सिक्सक्षे ने अपने मसाहिव और अपने आवलाम खुद पढ़ागी है, आज आजम ने एक इस तीजित को को, तो वो एक सिक्स्टेट बनाने में ताबून करेंगे, लेकिन अफसोस किस्ट्रों के अब आज ये खड़ा जो मैंने देखा तो मुझे बड़ी हैरत ही, कि सैंटीस सार पहरे के बात पही जी मैंने, वो किस हब तक आजकर ठीच चालू के लिए, ताकुजा गैज में आए हुए सिक्ट, ताकुजा गैज में आए हुए सिक्ट, अहल इस्लाम का सर का देंगे, इंतिकाम उन से मशीयत लेगी, छोले बोचे हैं, सरर काटेंगे, बिल्कुल ऐसा ही हुआ, और मुसलमाना ने हिंदोस्तान का क्या आलम था, कि लीज और कांग्रेस से, लीज और कांग्रेस से, मुसलमा की अर्द है, तारीफ की निगाहे मुस्वर लगी ही, लाओ तो अजलनामा मेरा, मैं भी लेख लू, किस की महर है, सर महजर लगी ही। आज सेंटारीस सार के बाद हम यह अंदाजा नहीं कर सकते हैं, कि तख्तीम के वक्त जो हमारी नक्साइट कैसे थी, वो क्या थी। इनकदास से लिए अंदाजा होता है, कि एक हसास आद्मी की नक्साइट कैसे जा हो सकती है। सर्जियों के आबाई बतन से हम बिचल कर एक ऐसे नए मुल्क में आये थे, कि जिसके लिए हमने अपनी जान और कुर्बान की थी। खांदान बढ़ गए से, उस माले में सही तोर पर अंदाजा इनकदास से विल्म हो सकता है, कि करोरों आदमी या लाकों आदमी, कि जो हिंड़सान से पाकिसान आए से, उनकी जहनी कैसे एक ता थी। अचाए इन गदात की इसाथ इसलिए उनकी बढ़ बंदी थी। इससे कहीं मायूसी नपहर जाए, या महाजीन के अंदर इस्ट्याल नपहर जाए, ये इक जिना पर रोग जाते थे गदात। और खारिक शाब अदीन चाव हमारे वजीर इत्तराद से पहड़े उनकी तालुकात थे। तो बहुत इसलिए बता रखास जिए, कोई सक्थी नहीं शेए, लेकिन वहारा देए, भी वोग देए, फिर ये सब्जा हैं जेए, जिर आए इसलिए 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 इस अला आल्ला शोरिशे तक्सिम की गारत ड्रीैप, वक्त का मामूल गोया कत्लो गारत रह लिए, जिर फृफिंगर त्हुल मेरे और इसलिए, rat आया हिम्न मेजें कबाब। दस सदी के बाद आया हिंड में ये इंक लाब मिटगया हिनोसा चाह दुन्या में भारत घर लिया। हिनोसाईनि की इस्ट्रा जिरह से खिजी चाहिए घर लाट मुसलमानों वो कहते हैं, मुस्लिमीने बर्र कोचक को ख्याल आता तो है, मुस्लिमीने बर्र कोचक को ख्याल आता तो है, जाद रखिए कि यह उनी चुज़तारी से कह रहा हूं मैं, मुस्लिमीने बर्र कोचक को ख्याल आता तो है, हिंद में हम लोग क्या से और अब क्या बन गए, काईदाने लीग की शाने मसीहाई चुदेख, काईदाने लीग की शाने मसीहाई जो देख, दस करोर अफ़ाद कुर्बानी का बक्रा बन गए, फिर अरस कब दूंगी जबो जबास हैं जो उनी से सादी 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 से तो, अदर इसलिए उनकी साद, ऊस अ जबाने जनी में जन्ग में इनको रोक पत्थाईजी, इनको की से प्रकाईदी मसीहाई जीच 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 बड़ी तबधीलियाँ, देखेंगे हम, अब कहां है सब्र की टाकत दिले बेताब में पांच दर्याओं की चूफा खेजियों के साथ खून का दर्या रबा है सच्छे पंजाब में इत्वाद से उसी तक्सिम में लाकों खानना इजर से जा रहे थे लाकों खानना बहां से आ रहे थे रावी बगारा में तूफा ना जयर पांच दर्याओं की चूफा खेजियों के साथ साथ खून का दर्या रवा है सच्छे पंजाब में आई दोस आशिकाने अजीब औ गरीब का ये दोस आशिकाने अजीब औ गरीब का ये हचर इस जहाने अजीब औ गरीब में हम खासगार बसल थे लेकिन खबरनसी हिजरत लिखी हुई है हमारे नसिदिन में एक हजार साल तर मुसलमान किसी न किसी तरह हिंदुस्तान के बड़े वसी स्थे पर हुपूमत कर रहे एक हजार साल तर गयार हिंद से हिजरत का हाल मत पूछो गयार हिंद से हिजरत का हाल मत पूछो पयाम हिजर मिला कासिदे अजल की तरहां सयाम ने हिजर मिला कासिदे अजल की तरहां हजार साल के बाद अब हुआ ये अंदाजा हजार साल गुजारे बशेक पल की तरहां हमें कि यही मैसूश होता है हजार साल गुजारे बशेक पल की तरहां ये इनकलाब के दर दर की ठोक रहे हैं और हम कभी थे अन्जुमन आराए अन्जुमन हम दोग नए वतन में पहुँच कर जिराज हम पखुला नए वतन में हुए हैं जिला वतन हम दोग नापाटियां हैं तमाम बाकी नापाटियां हैं तमाम बाकी हर शंड के पाक ये जमी है नापाटियां हैं तमाम बाकी हर शंड के पाक ये जमी है अंग्रेश का जिसम है कहीं दूर अंग्रेश का जिसम है कहीं दूर अंग्रेश की रूफ तो यहीं है अंग्रेश का जिसम है कहीं दूर अंग्रेश की रूफ तो यहीं है तफ्रीम के मौकर पर जो बियर अफेसी विर्षे में मिली थी वो तरहकिकत Anglil इंडिन टाइट उनके जहें तथी खेंशे, वाब साइट अप्टाइट जो कामी बहाजूर का दस्थूर था जो टामी बहाजूर का दस्थूर था उसे नज्म दस्थूर पर नाज है तुम्हें अपने हुक्काम पर है गुरू हमें अपने जम्हूर पर नाज़ तीने के लिए बाद इश्रत है महया तीने के लिए बाद इश्रत है महया ये किसने कहा चुछ से कि जम्हूर का गम खा ये किसने कहा चुछ से कि जम्हूर का गम खा क्यों काईब आजम की पता है आजोस खाना है तो अंग्रेज बहादर की पता है जो खास लोग है उनके लिए है आज़ादी जो खास लोग है उनके लिए है आज़ादी कोई वजीर बने और कोई सफीर बने सिकम जरीषी ये तकदीर जीजनी है कि हम वजीर बनने को आए पनाहजीर बने शायद में महाजरीन माने अपना तो ये तज्रबा है कि लिए अपना तो ये तज्रबा है कि लिए हमको नए देश की जमीने हमको नए देश की जमीने इंसान से बना दिया है कि लिए ए खास इस तरह ची जो आने बालों के लिए इस्टमाल की जाची लिए कि लिए अब तो भी हम दिला नहीं है गहरत नहाई गहरत की दौलत को देखकर गहरत ना आई गहर की दौलत को देखकर या रब ये किस अजाब में सब अहले दिल पड़े या रब ये किस अजाब में सब अहले दिल पड़े हम लोग अर्ज पाक में हिंदोस्तां से हम लोग अर्ज पाक में हिंदोस्तां से लुट कर जो आए माल गनीमत पर पिल पड़े हमें खुझ अपनी अदाओं पर सरमाती है हमें खुझ अपनी अदाओं पर सरमाती है अगर्चे अपनी अदाएं मता नाज़ी हैं जबाँ खुली तो ये उगदा खुला कराजी में जो लोग अहल जबाँ हैं जबाँ दराजी जो लोग अहल जवान, जवान दराजवी एक चपका अपने आपको अहल जवान कहता था और आल नास कहता था ये आज सल्गी बाती में ये सैंटाबिस, चालिश साथ कब्राजवी जो लोग अहल जवान हैं, जवान दराजवी अब न तुम हुसने लबो रुख्षार की बातें करो अब न इसके खुद करो, खुद्दार की बातें करो अब न इसके खुद सरो, खुद्दार की बातें करो कार की, कोठी की, कारोबार की बातें करो चोर बाजारी की, और बाजार की बातें करो चोर बाजारी की, और बाजार की बातें करो कार की, कोटी की, कारोबार की बातें करो चोर बाजारी की और बाजार की बातें करो और ही नारे हैं अब कुछ अहल पाकिस्तान के हम ये सदमा सह न सकते थे, हम ये सदमा सह न सकते थे मगर क्यों कर सहा, साल भर में कौम हर जजबे से खाली हो गई साल भर में कौम हर जजबे से खाली हो गई काईब आजब में ये खम साल भर क्यों कर सहा चोज़ अपन नम ही नबाद मरूं, हम उन्तकार हो गई साल भर में कौम हर जजबे से खाली हो गई काईब आजब में ये खम साल भर क्यों कर सहा पाइजे मिलत हैं रहबर लाख़ भी बिखाँ पाइजे मिलत हैं रहबर पाइजे आजम के बाद लेकिन अब वो रहबरी की सांथ वो अजमत गई अहले मिलत पर मुसंबलत हो गई हुकाम वक काइजे मिलत में काइज रह गया मिलत जई कुछ वडेरे कुछ मशाइख और कुछ सरमायदार कुछ वडेरे कुछ मशाइख और कुछ सरमायदार है यही चोरों की टोली कौम की तख़ीर में है यही चोरों की तोली कौम की तख़ीर में जिस जमीं के वास्थे उजड़े हैं लाकों कांदान वो जमीं जादियर जारों को मिली जादियर में खानुमा बर्बाद फिर्चे हैं जो हिंडो पाथ में खानुमा बर्बाद फिर्चे हैं जो हिंडो पाथ में यही बहां से लाकों कांदान इस तरह आये थे खानुमा बरबाद इसे बोनी है, खानुमा बरबाद प्रते हैं, जो ही जो पात हुए हैं, किस तरहा खुश हैं, हम उन लोगों की दौलत लूप कर, ग्यूसरों के माल पर जपते हैं इस सिद्ध से लोग जिस तरहां मौरदार लाशों पर गिरें जिл तूप कर जिस तरह मुर्दार लाशों पर गिरें जिद तूट कर। बाद लोगों का चा स्रियत का जो खानम बर्बास होकर आई ती जहाल था कि जिस खेट में घुटे उसे चड़ने लगे बशाओक जिस खेट में घुटे उसे चड़ने लगे बशाओक अपना समझ लिजा अपना समझ लिजा उसे जिस घर में पड़ गए मुमिन लगे हैं माल खनीमत की चाक में घाजी इलाटमेंट के चक्कर में पड़ गए तो बात है भी जिस खेट को जमाने में एलाटमेंट और मतलूगा जादा दे हैं इनके अरबों को स्थिक्ट बेंट लोगों को गुला महम्मद शाहब अचानक नाजिम उद्दीन शाहब की बशारत को बर्खास करके अखवाराग पर संसर लगा दिया तमाम आईनी सरगर्मिया खात्म हो गई इसका मेरे कर्व ने जो असर कुबूल किया है उसे बगानी उत्दा और ये पहला मौका धा काईद याजम और काईद मिलत के बाद के इस गिर्वा केसी अपनी पूरी चाख़त के साथ पाकिसाद बगारी ने रिए रईस आजादिये कौम और वतन का मचाया था बहुत जम्हूर ने सो हयाते नव बजाहिर हमने पाई दिले जिन्दा है लेकिन जिन्दा गरगो पाई आजादिये बगारी ने जिन्दा ने बगारी पाई लेकिन जिन्दा वाईप। झाल झाल